Hello everyone, welcome to the exciting world of physics. तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं self study planning for droppers. तो सबसे पहला सवाल कि सर ये droppers कौन लोग होते हैं? तो ड्रॉपर वो सभी स्टूडेंट हैं जो इस बार JEE NEET के एग्जाम में अपेयर हुए थे, लेकिन किसी कारणवश उनके अच्छे मार्क्स नहीं आ पाए, तो वो चाह रहे कि इस बार रुका जाए और 2021 में फिर से एग्जाम दिया जाए और एक डिसेंट मार्क्स से पास किया जाए, इनफैक्ट 100% मार्क्स लाया जाए, राइट। तो उसके लिए हमें हमारी प्लानिंग कैसी होनी चाहिए? तो ऑब्वियस बात है एक शानदार प्लानिंग की जरूरत पड़ेगी, शानदार स्ट्रेटजी की जरूरत पड़ेगी। तो मैं आपको कुछ चार पांच स्टेप्स बता रहा हूं, आप इसको फॉलो करेंगे और बिलीव मी आप घर बैठे इजी वे में self study करके आप इस टारगेट को अचीव कर सकते हो। किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, कहीं आपको लाखों बर्बाद करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक ना। तो जो मैं चार पांच स्टेप बता रहा हूं इसको आप फॉलो करिए और घर में बैठे आप इस टारगेट को अचीव कर सकते हो, लेकिन रिलीजियसली फॉलो करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये कुछ चार पांच स्टेप्स हैं, फाइव स्टेप्स में हम लोग फॉलो करेंगे। सबसे पहला स्टेप है कि आपको एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक पढ़ना है। देखो, हमें कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए किसी एक बुक की जरूरत पड़ेगी और एनसीईआरटी से बेस्ट आपके लिए अभी कोई ऑप्शन नहीं है। रेसनिक हैलिडे वगैरह है वो भी आप पढ़ सकते हो, लेकिन उतना एडवांस आपको जाने की जरूरत नहीं। एनसीईआरटी आपके सिलेबस की चीज़ है। और दूसरी बात, एनसीईआरटी से फायदा यह है कि इसके कई एग्जाम्पल्स डायरेक्ट उठा करके एग्जाम में दिए जा रहा है। आप इस बार NEET की बात करो तो पच्चीस से तीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो डायरेक्ट एनसीईआरटी बेस्ड है, एनसीईआरटी से उठा करके दे दिया, मतलब आसान क्वेश्चन था। NEET में भी, ये JEE मेन में भी ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं एनसीईआरटी से। तो एनसीईआरटी आपके सिलेबस की बुक है, तो आपको इसको जरूर पढ़ना चाहिए। इसको पढ़ने के बाद क्या करना चाहिए, शॉर्ट नोट्स बनाना चाहिए, ठीक ना। शॉर्ट नोट्स क्या होता है कि देखो, अब आप बार बार एनसीईआरटी को तो नहीं पढ़ोगे, जब भी आपको कोई दिक्कत होगी तो पूरी बुक तो नहीं पढ़ने जाओगे, इतनी लंबी, मतलब इतनी लंबी चौड़ी सिलेबस आप कहाँ से पढ़ोगे। तो आप क्या करोगे कि जिस चैप्टर को आप पढ़ोगे तो बढ़िया से एकदम पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना है, पूरा फोकस्ड वे में पढ़ना है और उनके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिख देना है। कहाँ पर, शॉर्ट नोट्स में। तो अब आप सपोज करो बड़ा से बड़ा चैप्टर ले लो, इलेक्ट्रोस्टेट। इलेक्ट्रोस्टेट कितना लंबा चौड़ा चैप्टर है, अगर आप उसको रिवीजन करना चाहोगे तो चार से पांच दिन लग जाएगा, लेकिन अगर आप शॉर्ट नोट्स बना लेते हो तो टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में आप इसको पढ़ सकते हो। शॉर्ट नोट्स मिनिमम मैक्सिमम तीन से चार पेज होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं, ये बहुत ज्यादा हो गया। उसमें सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिखना है। बेसिकली शॉर्ट नोट्स को कहते हैं फॉर्मूला लिस्टिंग। उसमें फॉर्मूला लिस्ट कर, फॉर्मूला का एक लिस्ट बना देना है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट का एक लिस्ट बना देना है, और एक और चीज जोड़ देना है कि जो Important questions है जिसमें आपको प्रॉब्लम होती है या इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, उन सारी चीजों को भी मेंशन कर दो। उसके बाद तीसरे स्टेप पर आ जाओ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एससीवी आपको लगाना है और previous year question bank solve करना है, ये मस्ट है। एससीवी सबके लिए, मतलब एस सी वर्मा सर की बुक जो है कॉन्सेप्ट ऑफ physics, ये मस्ट है, ठीक ना। ये तो आपको पढ़ना ही चाहिए, चाहे आप आ, मेडिकल की तैयारी कर रहे हो या आप एडवांस की तैयारी कर रहे हो, आप दोनों को ये पढ़ना चाहिए, ठीक ना। हाँ, जो एडवांस वाले हैं वो एक एक क्वेश्चन को बार बार बनाओ, पूरे बुक को बना जाओ, और जो NEET वाले हैं वो अच्छे क्वेश्चन को बनाओ, बाकी सबको आपको करने की जरूरत नहीं है। previous year question आपको एकदम कंपलसरी है, ठीक ना, ये एकदम मस्ट है।
तो जो NEET वाले हैं वो Important questions को बनाएंगे और उसके बाद कहाँ पहुंच जाएंगे, previous year question बैंक को एक एक क्वेश्चन को मल्टीपल टाइम्स पढ़ो। JEE मेन वाले एडवांस वाले क्या करेंगे, कंप्लीट एससीवी, उसके बाद कंप्लीट आपको क्वेश्चन बैंक सॉल्व करना है, ठीक ना। और उसके बाद क्या करना है, इन चीजों को मल्टीपल टाइम्स पढ़ना है। मिनिमम कितना बार, मैं कितना बार बोलता हूं आपको, मिनिमम पांच बार पढ़ना है। यानी एक बार कंप्लीट हो गया फिर उसको पढ़ो, फिर उसको पढ़ो, फिर उसको पढ़ो, कितना बार, पांच बार, ठीक ना। इससे करने से क्या होगा पता है, सारी बातें आपके जहन में होंगी, सब कुछ घूम रहा होगा। एग्जाम हॉल में मैक्सिमम टाइम क्या होता है पता है, स्टूडेंट क्वेश्चन पढ़ रहा होता है, उनको लगता है कि सब कुछ ठीक है, लेकिन जब वो सॉल्व करने की कोशिश करता है तो सब कुछ ब्लैंक हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, because of lack of practice, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ेगी और ये सबसे बेस्ट वे है, क्योंकि ऐसे भी कि क्वेश्चन को अगर आप बनाओ तो एक डिसेंट क्वेश्चन है, एक लेवल की क्वेश्चन है, एक कॉन्फिडेंस आता है। फिर previous year question को बनाओ, previous year question बनाने से फायदा ये होगा कि 60 टू 70% क्वेश्चन ऐसे है जो कि previous year question पर ही फ्रेम किए जाते हैं। अगर आप previous year question bank देखे हो तो आपको पता होगा, आइडिया लग चुका होगा, ठीक है ना। तो previous year question मस्ट है, कंपलसरी है ये। और बाकी जो थर्टी परसेंट क्वेश्चन है वो इससे करो। आ, आप एडवांस के हो तो ये दोनों काम हो जाता है। उसके बाद इरोडो वगैरह बनाओ जो बनाना है, ठीक ना। उसके बाद आपको आ जाना है कि फिफ्थ स्टेप पर आपको कभी नहीं भूलना है, नेवर फॉरगेट योर टारगेट। लोगों के साथ क्या होता है पता है, दो दिन चार दिन तो बहुत एक्साइटेड रहता है, फोड़ फाड़ देना है सर, फिर वो अपने औकात पर आ जाता है। तो आपको अपने औकात याद दिलाते रहना है कि हमें क्या करना है, हमें ये टारगेट चाहिए, हंड्रेड परसेंट मार्क्स चाहिए, एक आ, मतलब डिसेंट मार्क्स से हमको पास करना है, है ना, आ, इंडिया के बेस्ट कॉलेजेस में हमको पढ़ना है। तो आपको जब उस चीज़ को आप याद रखोगे तो ऑब्वियस सी बात है आप मेहनत करते रहोगे। आप एक काम करो कि अपना एक इमेज बनाओ, ठीक है, अपना नाम लिखो और विथ जो भी आपको डॉक्टर इंजीनियर जो भी लगाना और अपना नाम लगा दो, ठीक ना। और ये लिख करके अपना चिपका दो, आपको किस कॉलेज में पढ़ना है, क्या रैंक चाहिए, ये सब बात आप लिख करके अपने सामने चिपका दो, यहाँ पर टेबल पर आप टेबल के सामने चिपका दो, ताकि इसको बार बार आप देखते रहो। इससे क्या होगा पता है कि आपको अपनी औकात याद आती रहेगी कि हमें क्या करना है। तो जब ये सब आप याद रखोगे तो आप आईपीएल नहीं देखोगे, आप बिग बॉस नहीं देखोगे, और उटपटांग काम नहीं करोगे, आप पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक ना। तो इन चीज़ों को याद रखो, ये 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 चीज़ आपको बहुत फायदा देने वाला है। तो आप इससे ना याद रखोगे और एक पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी ना, पॉजिटिव वाइब्स बनेगी, यार हमको ये अचीव करना है, ये टारगेट हमको हर हाल में अचीव करना है। तो इसके लिए क्या होगा, आप मेहनत करोगे, आप एक्साइटेड स्टेट में रहोगे, ठीक ना। क्योंकि ऑब्वियस बात है डिमोटिवेशन होना है, जब क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, कोई चीज़ नहीं समझ में आएगी तो आप परेशान होगे, ठीक ना। क्योंकि self study करो, घर में ही पढ़ रहे हो तो ऑब्वियस ऑब्वियस बात है आपको दिक्कत होगी। तो आप जब इस टारगेट को देखोगे, इसको देखोगे तो आपको याद आएगा कि मुझे क्या करना है। अच्छा एक और बात कि अगर बाय the way इनमें से कहीं कोई प्रॉब्लम हो जाती है आपको, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मुझे आप व्हाट्सअप कर सकते हो, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ पर सेंड कर सकते हो, ठीक ना। मैं उसका सोल्यूशन बना करके अपलोड कर दूंगा, ठीक ना। इतना मैं हेल्प कर सकता हूँ, लेकिन आपको ये करना पड़ेगा, तीन काम करना पड़ेगा। एनसीईआरटी पढ़ना है, उसको पढ़ने के बाद क्या करना है, शॉर्ट नोट्स बनाना है, उसके बाद क्या एससीवी कंप्लीट बनाना है, और उसके बाद previous year question पर टूट पढ़ना है, ठीक ना। मिनिमम कितना, फाइव टाइम्स पूरे क्वेश्चन बैंक को, अगर आप इतना कर देते हो तो दुनिया की कोई ताकत नहीं कि आपको रोक ले, ठीक है। तो और यही चीज़ फॉलो करना है तीनों सब्जेक्ट में, physics केमिस्ट्री मैथ बायोलॉजी तीनों में, ठीक है। तो बस इतना आप करिए और आप दो चार पाँच दिन में ही ज़बरदस्त अपने अंदर चेंजेस देखेंगे, ठीक ना। इसको आप फॉलो करो और मोर देन सफिशियंट इतना कर लो ना, ज़बरदस्त रिजल्ट आने वाला है, ठीक ना। चलिए, wish all the very best, thank you so much, फिर हम लोग मिलते हैं, ठीक है, थैंक यू।